Bollywood में अपने बैडमैन की छवि बनाने वाले गुलशन ग्रोवर अपने करियर के शुरुआती दौर में अपने साथ काम करने वाले कलाकारों से उलझने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। इसी चक्कर में वो एक बार अनिल कपूर और फिल्म निर्माता और निर्देशक राजीव राय से भी उलझ गए थे, मगर इन दोनों के साथ लड़ाई का नतीजा अलग अलग रहा। चलिए जानते हैं क्या था मामला। साल उन्नीस सौ उनब्बे की सुपरहिट फिल्म राम लखन की शूटिंग के दौरान अनिल कपूर और गुलशन ग्रोवर के बीच एक ज़बरदस्त फाइट सीन रखा गया था। इस सीन में अनिल कपूर रस्सी के सहारे कूदकर गुलशन ग्रोवर की पिटाई करते हैं। सीन के दौरान अनिल कपूर का हाथ रस्सी से छूट गई और उनका एक ज़बरदस्त घूंसा गुलशन ग्रोवर के मुंह पर पड़ गया। इस घटना में गुलशन की आंखों में गहरी चोट आई। वैसे तो ये महज एक हादसा था, मगर गुलशन ग्रोवर को ऐसा लगा कि सीन को रियलिस्टिक बनाने के लिए अनिल कपूर ने ऐसा जानबूझकर किया है। उस वक्त गुलशन ग्रोवर ने कुछ नहीं कहा, मगर दूसरे ही दिन वो अनिल कपूर के घर जा पहुंचे और गाली गलौज करने लगे। गुलशन ग्रोवर को अपने घर में घुसकर गालियां देते हुए देखकर अनिल कपूर वहां से निकल लिए। ऐसे में अनिल कपूर के बड़े भाई बोनी कपूर ने गुलशन ग्रोवर को जैसे तैसे समझाकर उन्हें घर भेज दिया। इस घटना से अनिल कपूर और गुलशन ग्रोवर के बीच दुश्मनी पैदा हो गई और फिर दोनों ने कभी साथ काम नहीं किया। सालों बाद बोनी कपूर ही अनिल और गुलशन के बीच शांति दूत बनकर आए और दोनों के बीच सुलह करवा ली, जिसके बाद फिल्म लोफर में दोनों फिर से एक साथ नजर आए। ये अनिल कपूर की शराफत ही थी कि उन्होंने इस दुश्मनी को ज़्यादा तूल नहीं दिया, मगर निर्माता निर्देशक राजीव राय इस मामले में गुलशन पर भारी साबित हुए। राजीव राय ने गुलशन ग्रोवर को फिल्म vishwatma के विलेन के रोल के लिए साइन किया था। इस फिल्म के लिए राजीव राय ने गुलशन को बिना मूछों के काम करने के लिए अनुबंधित किया, जिसके लिए गुलशन उस वक्त मान भी गए। तीन दिनों की शूटिंग के बाद एक दिन सेट पर गुलशन ग्रोवर को मूंछ के साथ देखकर जब राजीव राय ने इसका कारण पूछा तो गुलशन का कहना था कि बगैर मूछों के उन्हें अच्छा नहीं लग रहा और इसलिए वो मूछ नहीं कटवाएंगे। ये जवाब सुनते ही दोनों के बीच तू तू मैं मैं की बहस शुरू हो गई, जिसमें राजीव राय ने गुलशन को क्लीन शेव होकर आने का अल्टीमेटम दे दिया, मगर गुलशन ग्रोवर अगले दिन सेट पर आए ही नहीं और यहां तक कि राजीव राय का फोन भी उठाना बंद कर दिया।
कुछ दिन इंतजार करने के बाद राजीव राय का पारा आसमान चढ़ गया। एक दिन राजीव राय को पता चला कि गुलशन होटल सी रॉक में एक फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं। राजीव तन तनाते हुए होटल पहुंच गए। गुलशन ग्रोवर को सामने देख राजीव राय ने एक जोरदार तमाचा उनके गाल पर रसीद कर दिया और उन्हें फिल्म से निकालने की भी धमकी दे डाली। इस धमकी से गुलशन ग्रोवर डर गए और अगले ही दिन क्लीन शेव करके सेट पर हाजिर हो गए थे। हालांकि फिल्म vishwatma और राम लखन दोनों में ही गुलशन ग्रोवर का प्रदर्शन बहुत ज़बरदस्त था और दोनों ही फिल्म में उनके बेबाक अंदाज में बोले गए डायलॉग दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था।